आज की हमारी Power BI की Class में हम Data Visualization पर डिस्कॉस कर रहे हैं और आज हम डिस्कॉस करेंगे Map के उपर Map Classes के उपर हम आपके साथ आज डिस्कॉस करेंगे सबसे पहले हम एक डेटा लेते हैं जिसमें हमने Map का डेटा क्रियेट कर रखा है देखा आपने मैं कैसे क्रियेट किया हमने बस बिगी बीडिया से सिटी लिस्ट लिया और अपना एक डेटा त्यार कर लिया है तो चलिए उसी डेटा के उपर हम आपको आज Map बनाना दिखाते हैं तो सीट वन पर डेटा है हमारा सीट वन को क्लिक किया और डेटा आपके सामने दिख रहा है हमने इसको लोड कर दिया यहां पर फिल्ड्स आ गया लोड हो गया एक पर डेटा को देख लेते हैं तो डेटा देखी क्या है डेटा में हमारे पास सिटी है स्टेट है और परसंस नेम है प्रड़क्टे में क्वांटिटी एनमार्पी है यहां पर अमाउंट बगर नहीं है तो चली कुछ कैल्कुलेशन करके अमाउंट लाते हैं तो मोडलिक में आते हैं न्यू कॉलम पर और यहां पर हम देते हैं जैसे की अमाउंट और अमाउंट में हम क्या करते हैं quantity multiply by MRP इसके और भी calculation की जा सकती है फिलहाल इतना ही रणने देता हूँ उसके बाद हम यहाँ पर city का list लेते हैं डेटा में आप अपने city को यहाँ पर data types वगरा change देख सकते हैं यह data क्या है तो क्या है अगर आप टैबल्यू उज़ करते हैं तो जिवर्विकल डेटा को convert करने का options होते हैं जिसमें जो एक पर लेटा आप कर सकते हैं यहाँ पर देखिए होम टेबल में यह आपका एक कारा data category एक तो आपका data type होता है इसको हम यहाँ पर देखिए सिटी है कंट्री रीजन है कंट्री है लंगी टूट है पैलेस है स्टेट है इसको स्टेट पर कलिक करके इसको स्टेट में पर कर देता है यहां का स्टेट डेटा हो गया तो जगर इसको स्टेट रखूंगा और मैं यहां पर quantity रखता हूं यहां हमारी amount रखता हूं तो amount रखते है आटोमेटिकली देखिए यह map chart में क्लिक हो गया तो map chart देखने हैं आटोमेटिकली map chart में convert होने से क्या फैदा हुआ कि आपका डेटा आटोमेटिकली यहां पर convert हो गया अब मैं इसको ताशा यह करता हूं जून करता हूं mouse pointer से देखिए हर सिटी के इसाव से यहां पर डेटा आपके सामने बुल चार्ट बन रहा है है लेकिन देखिए क्या है कि अज़दातर शिटी यह में प्रोलम क्या होती है कि 100 से पीश का कंट्री में है जैसे आप यहां देखेंगे तो कुछ यहां पर भी data आ तो क्योंकि यह जो country है वह इंडिया में भी दो कंट्री आपको दिख रहा है इंडिया में भी है और आलने भी है मालदा मालदा आपका कोलकता है मालदा आपका अलग कंट्री यह जो आपका एंडोरा में भी पड़ता है तो यह तहां से confusion बारी चीजे हैं तो इसको solve करने के लिए क्या करेंगे तो इसको solve करने के लिए हम जो है डेटा जो हमने लिया तो इसमें langitude latitude का data लेंगे तो benefit रहेगा नंबर को जो भी होगा उसको यहां से city के जगह पे langitude और langitude हम select करतेंगे तो benefit रहेगा ठीकर सर्व तो आपका exact आएगा लेकिन उसकी cases में होता है तो उसकोई problem नहीं है तो ये हमारा chart है प्रोड़ु दिखते हैं सबसे पहले हमने लिया हूआ है सिटिया लेज़ंध अब यहां पर लेजेंट भी हम कुछ रखना चाहते हैं मानी जिंड नीम इताका रख्तिया क्या मैं नेम को रखताऊंगा ऊसके कोई यहां पर देखें है त्रासा फर्ट पूर्ट पर गया बैंगलोर कवीता और इमाउंट आपको यहां पर दिख रहा है तो क्लिक करते दिख जाएगा लेकि इसके भी और भी बहुत चीज़े हैं जो कि बारे मताएंगे लंगीटूट बगड़ा भी यहां पर सकते हैं आप लंगीटूट को आप यहां पर रख सकते हैं लेकिन हमने यहां आप ऐसा नहीं किया हुआ है यह मैं पास लंगीटूट बगड़ा नहीं है ताकि इससीटी को अपने आप और पो कंसीडर कर लेगा और थोड़ी दर में लंगीटूट के डेटा के बारे में आपको बहुत समझा हूए अब इसमें लोकेशन हो गया या आप उसके लो अगर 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 देखें का होगा कि फिर इसके सिटी के नेम आपको दिख जाएंगे तकि दिखान नेकिए अगर आपके पाद ज्यादा बड़ा एरिया हो डेटा हो तो इसमें दिक्कत होता है तो यहां आप देख रहे हैं कि हर सिटी का नेम यहां पर आपको दिख रहा है सिटी नेम उसके बाद यहां अगर हम टाइटल्स हैं बैग्राउंड ही है और बैग्राउंड हो गया या कि लॉक स्पेस होता है इसमें डेटा लेवल नहीं होता है तो आपका अपने साफ से मैप के दे सकते हैं तो क्या पर ह AdmP की Ctrl की बात करें तो क्या Is Disability है या जूमबटन लाना चाहते हैं जूमबटन पर ख्लिक कर दिया क्या है यहां पर देखी जूमबटन का बटन आ गया माउस पॉंडटर से नहीं होपा रहा है इसकी दूरूर्ब नहीं पड़ती है जेनल य आपका प्रजीशन बगदा है जो कि सब में होता है बॉरडर देना चाहते हैं बॉरडर दे सकते हैं और इसमें आप देख रहे हैं कि हमारा डेटा बिवार नहीं है अब अन्लेटिक्स में चलते हैं यहां, फिल्ड मैप, चलिए हम, फिल्ड मैप का लेते हैं, तो सबसे पहले हम, यहां, फिल्ड मैप लेते हैं, और इस मैप को select, तो अस बरा क्लिक्वा हो है, तो select करके, फिर इसमें हम city, और quantity को रखते हैं, यहां पर इसको एक बढ़ा करते हैं इसमें देखिए एरिया जो सिटी हमने दिया है वो सिटी यहां पर फिल्ड दिख रहा होगा अब इसकी फॉर्मेटिंग आप इसे यहां पर देखिए सिटी है लगी टूट लेजेंद यहां डाल सकते हैं यहां पर लगी टूट डाल जकते हैं और फिल्ड डालने के बाद तौट अब देख रहें अलग अलग हो गया हर नाम का कलर अलग अलग हो गया अब इसकी फॉर्मेटिंग के ऊपर आते हैं अब इसकी फॉर्मेटिंग यहां पर फॉर्मेटिंग पर आते हैं इस फॉर्मेटिंग आने के बाद सीमची लेजर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर्जर् तो फिल मैप इस तरह से वर्क करता है, बट इसमें प्रॉब्लम है कि इसमें डेटा लेवल होता नहीं है, डेटा लेवल होता तो ठीक रहता है, बट डेटा लेवल नहीं है, जबी कुछ अप्लाई करता है, तो मैं वापस है, यह रहता है, जूम आउड रहता है, इसलिए इंटरनेट से कनेक्टेड है, इसलिए थोड़ा सा स्लो चलता है, मैप के स्टाइल है हमारा, मैं एक आम तो तो स्टाइल में डार्क कर देता हूँ, डार्क में फ्रसे ज़दा देखेगा, अच्छा देखेगा, प्रसे ज़दाएल देखेगा, यह रहता है, यह रहता है, यह रहता है, और इसकी एंटेक्स में भी कोई खास नहीं है ठीक है अब यह काम करता हूं मैं यहां से सिटी नहीं लेता हूं मैं इसमें स्टेट लेता हूं तो क्या होता है स्टेट लेने से फैदा क्या हूआ कि जो स्टेट से क्या हूआ कि हमारा एरिया फिल हो गया अब मैं काम करता हूं इसमें लेजेंड जो है हमारा लेजेंड इसको हटा देता हूं लेजेंड हटाने पर आप देखेंड़ेंप यहां पर आपकी घिल हो गई है पूरी कि Wikipedia कि असरे यहां पर Goa का मैप हालाइट नहीं है कलर न ही है तो जहांजाक अ कलर है वहां आपके लिए ख RE tenants अब अगर इसकी फर्मटी में बात करू है तो यहां बी आपका क्लर WR시면 है जोर क्यों है अलग अलग क्ल यहां से इसलिए आप चाहते हो कि गर्णाड का कर अे तो यहां से आप कर नाटका के लिए लिए ब्लू हो सब्सक्रीयों तो मत परदेस के लिए मत परिदेस का अलग कलर हो उसके आसरे माह रास्टा के लिए अ cis or color टुमारास्टा के लिए ठीक है पिस द्रसी इसका यूज आप कलर अलग कलर कर सकते हैं यह आपका मैप के स्टाइल है यहां पे आपका टाइटल से क्या देना चाहते हो वह रैप करना चाहते हो तो वह रैप हो जाएगा यह आपका बैग्राउं कलर क्या और आपका यह आता है और इसकी बोटर देनी है नहीं देनी है बोटर का कलर क्या देना है आप यहां डिसाइड कर सकते हो समुझना आगा सब संदीब जी, कलपेज जी, अमित जी कोई डाउटिस में तो आप Map chart और Fill Map chart दोनों को समझ गहे और दोनों के बीच में जो differences जो समझ में आगे जब दोनों के बीच में जो डिफ्रेंसे से समझना आगी ना सर्व चलिए हमने देश भी हो एटा चलिदा हम ठीक है अब आगे बढ़ते हैं अब यह देखिए हमारा इसके बाद अगला चार्ट आता है वह आता है फुनल चार्ट जैसे कि हमने यहां पर नेम दिया और नेम में हमने अमाले जी यहां पर आपर आपर तो इस तरह आएगा मतलब की नीचे से ऊपर गी तो सब्सक्राइब करता है यहां से मार पी मांट अजटा जाता हूं जाए यहां इसको रखता हूं इसको अधर क्वांटिटी रखता हूं फिर भी आप देखेंगी इसी तरह से फिनल चार्ट का उचप्षाट है अब इसकी फोर्मेट के बात करें तो इसमें कोई नई नहीं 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 और अगया है कि पुलिए कि आपको दिखा रहा है कि यहां पर कि रहा है कि और इसकी कलर आप चेंज करना चाहों तो यह पिंक हो जाएगा सइस की फॉर्मट पर ना क्या है तो होता है से ओक और बाद चार्ड के बारे में तो मैंने बता दिया था जार के बारे में उसके बाद अगला टॉपीक आपका लेवल है, कार्ड है, सॉरी, तो कार्ड भी मैंने आपको बताया था, जो मैंने आपको में आपको कार्ड में इसा होगा है, कुछ चीज़ दो करना चाहते हैं, जैसे मैं इसमें, क्वांटिटी यहां आपना चाहते हैं, तो टोटल सम्द आपको क्वांटिटी यहां आ गया, तो यहां पर quantity हम यहां पर इस पर देते हैं, यहां पर जो quantity है, आपको सामने दिख रहा है, अब इसकी titles हमने on कर देता हूं, तो यहां पर total आपको सामने चाहिए, अब अपर हिसाब से चूच कर सकते हों कि क्या होना चाहिए, तो यहां पर यहां पर क्या होना चाहिए, यूनित भगड़ा अटो है, इसमें कोई चेंज नहीं है, सूर्स स्कैपिंग है, अब दूसरा, अगर मालेज़े कि मुझे यहां हमने average लिया, यहां MRP, amount लिया, MRP, sorry, MRP लिया, तो MRP में हमने इसको, एक पर स्लेक करता हूं, इसको convert कर देता हूं मैं, card में, right, और इसमें मैं MRP का यहां पर click करता हूं, और sum में मैं इसका average कर देता हूं, इस तरह से चीज़े कर सकते हूं, लेकिन कभी कभी क्या होता है, कि हम multiple card के लिए हम, multiple card ला option देते हैं, इसमें मैं इक काम करता हूं, name, और इसकी quantity add कर देता हूं, इसकी name और city आप यहां बिख रहा है, quantity, quantity का यहां पर sum है, कुछ और भी change कर सकते हैं, sorry, यहां इसकी formatting में आते हैं, तो formatting में इसका data label जो है हो रही रहता है, उसके बाद यहां पर इसकी category है, category को on हटा देगी, तो यहां पर नीचे quantity दीख रहा था, quantity नहीं दीखेगा अगर नहीं चाहते हैं तो, ठीक है, यहां पर card का titles क्या होना चाहिए, card title के formatting क्या होना चाहिए हो दीख रहा है आपको, card outside वगर नन है तो नन के जगाव मैं रहता हूं कि यहां पर top only, और यहां पर width यहां से बहाए जा सकता है, इसकी add जा सकता है, apply unit, इसकी color यहां पर, और यहां पर top plus bottom कर देता हूं, तो इस तरह से दिखेगा है, यह बीच में lining है ना सर, यह होता है सर, outline की बागता है, white पर दिखने रहा होगा लेकिन आओ यहां पर color जो है मैं अगर कोई और कर दू ब्लैक कर दू तो आपको दिख जाएगा, दिख रहा है सर, तो multiple card इसके लिए mark की जाते हैं, उसके बाद card का title चाहिए आपको, तो title डालिएगा तो ऊपर में title आएगा, title नहीं आ रहा है, पर दिखेगा title, उसके बाद background, look space, border, gender तो normal होता है card title, तो बैसे card titles हम यूज करते हैं, जो आपको अगर 3-4 ऐसे card हो, उस cases में इसका इस्तमानम करते है, card title का, ठीक है सर, पर इसको multiple card में बस इले एक line बैजी आती है, इसमें, से कॉलनम बैज नहीं होता है, और मैं इसको कॉलम बैज करना चाहँ, पॉलम बैज नहीं होसकता है, इस पॉर्ट लाइट सॉट बाई एक्सपोर्ट डेटा फिल्टर है तो एक का मैं अब मैं अब मैं को डिलीट करता हूं इसमें एक और आपसन आता है हमारे पास यह आता है के पी आई के फुल फर्म जानते हैं क्या होता है के फुल फर्म होता है की और परफॉर्मेंस इंडिकेटर ठीक है तो के पी आई हम वहां पर यूज करते हैं जिसका एक अलग यूजर की छोटे मुटे डेटा भी यूज नहीं होता है बड़े डेटा भी यूज होता है कि एक बड़े डेटा पी उज़ता है इसका में एक अलग से अलग अलग परफॉर्मेंस इंडिकेटर से आप दिखना चाहते हैं उसके बाद इसमें नेक्स आपका आता है वा आता है इसमें इसमें कि आप फिल्ट्रेशन यहीं पर दे शकते हैं यहां पर कुछ किया तो पुड़ा रिपूर्ट अमर के अकॉर्डिंग अन्वार्ट हो गया तो इस तरह से हम इसके यूज कर सकते हैं इसमें मैं kpi में इसमें एक और slicer यहां से इंसर्ट करते हैं और slicer में हम दूसरा रख देते हैं मांगीजिये पुडब्ड रख दीजिए पुड़क पिटर अब मैं यहां पे देब की और पूड़क्ट 139 को देखना चाहता हूं तो उसके यहां पर तोटल और यहां पर तो इसके average हमें लिए जाता है, तो slices वहाँ पर इस्तिमार किये जाते है, यह जो आपके pivot table से familiar है तो इसमें कुछ बताने की जरुवत तो नहीं है, क्या सब्सक्राइब बाकि हमने tables और matrix दो चीज तो आपको हम पहले ही समझा चुके थे, और यह आपके R और Python की जो है, R और Python क languages यहां पर यूज की जाती है, और यहां आपके सामने की influencer है, यह आपके कुछ अपनी हिसाब से कुछ दे सकते हैं, लिख सकते हैं, टाइप कर सकते हैं, कुछ ऐसे notes वगड़ा है, जैसे कि हमने यहां पर लिया और हमने name के हिसाब से quantity का total है, यह आपका table है, अब इसे इसमें क्या होता है table में, इसमें हमने का किया city को भी रख दिया इसमें, तो यह आपका इस तरह से आजाएगा, अब इसको matrix करते हैं, तो इक column हो जाता है, इसमें पीबर table होता है, जिसमें total बगरा सब कुछ होता है, अब इसकी practice कीजिएगा, यह file में आपको भीज देता हूँ, आप इसकी practice कीजिएगा, आपको समझ माझ जाएगा, ठीक है, कल से हम calculation के ऊपर discuss करेंगे, कल से नहीं classes होगी, वो calculations से होगी, कि हम measures की calculations, quality calculations, दोर calculations एक साथ हम पढ़ेगा, उसके बात पर हम power qd पर जाएगा, बस मैं आपको file भीज देता हूँ, आदर जी, संदीब जी, कलपेस, और में एक जी तीन वान्मी को भीज देता हूँ, मैं आपको file भीज देता हूँ, यह हो गया, जहाँ, आपको इमिल के है, अमिय्टी email ID का है, अश्या इन के जाए, सागर पबा, और संदीब, ग्टन्देस झे कर दो भाइब दो लोगो